बहुत बहुत धन्यवाद मंत्री जी समय निकालने के लिए। और सेशन का नाम है बीजेपी में हर्ष है। बीजेपी में हर्ष स्वाभाविक भी है, लगातार तीसरी बार सरकार है, दिल्ली के सारे सांसद जीते हैं, हर्ष का विषय है। और हर्ष जी के लिए भी व्यक्तिगत हर्ष का विषय यह है कि चुनाव भी अच्छे मार्जिन से जीते और फिर मंत्रालय भी मिला। लेकिन आज हम बात करेंगे कि दिल्ली के लोगों में कितना हर्ष है। हमारी थीम है एक भारत श्रेष्ठ भारत। हम कह रहे हैं कि राज्य मिलकर देश बनाते हैं। क्या आपको लगता है कि दिल्ली और केंद्र सही दिशा में है और श्रेष्ठ भारत के निर्माण में योगदान दे रहे हैं?
दिल्ली में जो केंद्र है वो बिल्कुल सही दिशा में है। इसी कारण से तीसरी बार दिल्ली की जनता ने भी सातों सांसद भारतीय जनता पार्टी के दिए हैं और पूरे देश में भी 240 सीटों का आना, तीसरी बार पूर्ण बहुमत की सरकार बनना, ये अपने आप में बड़ी बात है। तो देश की जनता भी केंद्र की सरकार ने जो पिछले 10 वर्षों में जन कल्याण के आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में काम किए हैं उसको समझा है और उसके लिए उनको लगा कि तीसरी बार फिर आदरणीय मोदी जी प्रधानमंत्री होने चाहिए। देश को फर्दर प्रगति की राह पर जो लेके जा रहे हैं उसको ले जाने के लिए आज भारत विश्व स्तर पर 11वें पायदान से आज पांचवें पायदान पर आर्थिक स्थिति में विश्व के स्तर पर पहुंचा है। और मोदी जी का संकल्प है कि अगले पाँच वर्षों में आर्थिक स्थिति में भारत तीसरे पायदान पर पहुंचेगा विश्व स्तर पर। तो ये सिर्फ कहने की बात नहीं है, ये पिछले दस सालों में करके दिखाया है, इसलिए देश की जनता को विश्वास भी पैदा हुआ है।
बिल्कुल, लेकिन मैं शुरुआत इससे भी करता हूं। आपके आपके पास दो महत्वपूर्ण जिम्मेदारियां हैं। एक तरफ सड़क परिवहन का मंत्रालय है, दूसरी तरफ कॉर्पोरेट अफेयर्स का मंत्रालय है। ये दोनों मंत्रालयों में जो कामकाज हो रहा है, ये श्रेष्ठ भारत के सृजन में किस तरह से योगदान आप दे रहे हैं अपने मंत्रालय के माध्यम से?
अब देखिए, पिछले दस सालों को अगर मैं पिछले पैंसठ सालों से कंपेयर करूं तो देश के अंदर नेशनल हाईवेज आज एक लाख पैंतालीस हज़ार किलोमीटर के लगभग हैं, जो 2014 तक केवल नब्बे हज़ार किलोमीटर थे।
जी,
तो लगभग पचपन हज़ार किलोमीटर आज़ादी के बाद से लेकर के नब्बे हज़ार और 2014 से आज तक पचपन हज़ार किलोमीटर नेशनल हाईवेज़ का बनना, ये अपने आप में बहुत बड़ा रिमार्केबल बात है। और वो नेशनल हाईवेज़ कोई रोड और कंक्रीट की सड़कें भर नहीं है, उसमें ग्रामीण सड़क योजना भी प्रधानमंत्री जी की जुड़ती है, जो कि गांव की किसानों की कनेक्टिविटी मार्केट से, शहरों से, इस चीज़ को इंश्योर करती है। इस बार के भी बजट में लगभग ढाई हज़ार करोड़ रुपए ग्रामीण सड़क योजना के लिए आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने, आदरणीय वित्त मंत्री जी ने एलोकेट करे हैं। तो ये जो लगातार प्रगति और तरक्की है, ये हमारा जो नेशनल हाईवेज मिनिस्ट्री है उसमें भी दिखती है। और अगर मैं बात करूं कॉरपोरेट अफेयर्स की, तो कॉरपोरेट अफेयर्स जो प्रधानमंत्री जी का कहना है ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस, तो आज कॉरपोरेट अफेयर्स मिनिस्ट्री के अंतर्गत आज किसी को कंपनी इनकॉर्पोरेट करनी है तो दो से तीन दिन में इनकॉर्पोरेट होती है। अगर कोई व्यक्ति दिल्ली में बैठा है, उसको दिल्ली, उसकी मुंबई बेस्ड कंपनी है, उसे दिल्ली से उसको इनकॉर्पोरेट, दिल्ली में बैठ के उसको ऑफिस में इनकॉर्पोरेट करना है तो उसको मुंबई के आरओसी ऑफिस जाने की ज़रूरत नहीं है।
जी।
सबसे पहले हमारे मंत्रालय ने 2016 में इसको ऑनलाइन किया और सेंट्रलाइज किया। आज अगर किसी को अपनी कंपनी को स्ट्राइक ऑफ करवाना है, वॉलंटरी स्ट्राइक ऑफ होना है, तो 2023 में इसका प्रोविज़न भी किया कि वो भी आज जो पहले दो साल तीन साल लगा करते थे वॉलंटरी स्ट्राइक ऑफ में, आज वो साठ दिन में सत्तर दिन में स्ट्राइक ऑफ होता है। उसका सेंट्रल प्रोसेसिंग सिस्टम बनाया गया। और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में आज कंपनी इनकॉर्पोरेट करते हैं जो दो से तीन दिन में अप्लाई करने के बाद इनकॉर्पोरेट हो जाती है, कंपनी बन जाती है। उसको अपना PAN card, GST, bank account, ये ऐसी दस डॉक्यूमेंट्स हैं जो उसको सिंगल विंडो पे जिस दिन इनकॉर्पोरेट होती है उस दिन मिलते हैं। तो ये ईज ऑफ डूइंग बिजनेस का वो अपने तीसरे दिन से अपना बिजनेस शुरू कर सकता है।
जी, लेकिन दो चीज़ें और मैं आपसे जानना चाहता हूं। खासतौर से मैं दिल्ली की राजनीति को लेकर अब आपसे बात करना चाहता हूं। कबीर जी का एक दोहा मुझे याद आ रहा है कि चलती चक्की देखकर दिया कबीरा रोए और दो पाटन के बीच में साबुत बचा न कोई। रेफरेंस आप समझ गए होंगे, क्योंकि राज्य और केंद्र के बीच का अगर समन्वय ठीक नहीं होगा तो नुकसान तो अल्टीमेट जनता को होगा। और आप ही लोग जब दिल्ली में अभी विधानसभा चुनाव कैंपेन करने के लिए निकलेंगे तो बताएंगे कि दिल्ली की जनता कितनी तकलीफ में है। तो ये क्या इसी तरह से पिसते रहेंगे दिल्ली के लोग या कुछ तरकीब निकाली जाएगी?
वाकई बहुत दुर्भाग्य की बात है कि दिल्ली के अंदर जो दिल्ली के राज्य की सरकार है, और अब तो आम आदमी पार्टी की नगर निगम भी है पिछले डेढ़ साल से, वहाँ पर काम ना करने की होड़ लगी हुई है आपस में। दिल्ली की जनता के लिए वो बिल्कुल सोचने को तैयार नहीं है। ना दिल्ली की सरकार के पास कोई पॉलिसी है कि दिल्ली की जनता को किस मद में कहाँ पर सहूलियत देनी है, और ना उनको इम्प्लीमेंट करने का तरीका भी नहीं आता है। दुर्भाग्य की बात यह है कि चीफ मिनिस्टर इतने बड़े भ्रष्टाचार में जेल में हैं, कोर्ट जो निर्णय करेगा करेगा, वो ठीक है, लेकिन ऐसे बहुत से काम हैं जो स्वयं मुख्यमंत्री के सिग्नेचर से होने हैं और अनफॉर्चुनेटली जेल के अंदर से कोई फाइल साइन होकर के नहीं आ सकती, जिसके कारण से टोटल पैरालिसिस है दिल्ली सरकार के अंदर। और नगर निगम की भी स्थिति इसलिए ये है कि बिना केजरीवाल साहब से पूछे उनकी मेयर या उनके बाकी जो पार्षद है वो कुछ कर नहीं सकते। आप देखिए, डेढ़ साल हो गया लगभग, आज दिल्ली की कॉरपोरेशन के पास स्टैंडिंग कमेटी नहीं है। स्टैंडिंग कमेटी निगम को चलाने वाली सबसे बड़ी फाइनेंशियल बॉडी है और कोई भी बड़ा खर्चा होना है वो खर्चा स्टैंडिंग कमेटी ही विजुअलाइज करके पास करेगी। क्यों नहीं है? क्यों इन्होंने उसके लिए आज तक कुछ नहीं किया? अब कोर्ट ने जब कहा है कि स्टैंडिंग कमेटी बननी चाहिए तो हिलना डुलना शुरू किया है।
जी।
तो इनकी इंटेंशन नहीं है अनफॉर्चुनेटली दिल्ली के लिए काम करने की, सिर्फ भ्रष्टाचार करने आए थे, भ्रष्टाचार को हटाने का नारा देकर के केवल और केवल भ्रष्टाचार किया है। मैं खाली पॉलिटिकल बात नहीं कर रहा हूं मैं आपको ये भी बताना चाहता हूं, आपके माध्यम से दिल्ली की देश की जनता को बताना चाहता हूं कि जो डीएमसी, हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है, उसकी धारा 243 के अंतर्गत राज्य की सरकार को अपने अंतर्गत आने वाली जो नगर निगम है उनको आर्थिक तौर से पोषित करना होता है।
जी,
और कैसे करना है? जो उस राज्य की जनता का टैक्स का पैसा है उसका साढ़े बारह परसेंट देना है, 12.5% देना है, जो शायद वो आज भी, जब हमारी निगम की सरकार थी, मैं मेयर था, हम लोगों को अनफॉर्चुनेटली इस बात के लिए धरने पर बैठना पड़ा था।
जी।
उस समय भी केजरीवाल साहब की सरकार ने वो पैसा नहीं दिया था, तेरह हजार करोड़ रुपए पेंडिंग था उस समय, 2017 तक की बात कर रहा हूं। और अनफॉर्चुनेटली अब दोनों सरकारें उनकी हैं।
आज भी दिल्ली की सरकार नगर निगम को चलने के लिए पैसा नहीं दे रही है। इसी कारण से दिल्ली कचरा कचरा हो रही है।
नहीं, लेकिन लेकिन उन, उनका तर्क तो यह है कि आपके अधिकारी जो है वो उनकी बात नहीं सुनते, अधिकारी जो है वो केंद्र सरकार के अंडर हैं, एलजी साहब डिस्टर्ब करते रहते हैं।
दिल्ली के अंदर बारिश में पानी भरा है।
अब जहां तक आपने कचरे की बात कही तो वो ये कहते हैं कि पंद्रह साल इनकी सरकार रही, कचरे के ढेर इन्होंने लगाए, गाजीपुर आपका ही इलाका है, तो वहां पे जो इतना बड़ा कूड़े का पहाड़ है, आप भी कहते थे कि ठीक करा देंगे, वो भी कहते हैं ठीक करा देंगे, दिल्ली के लोगों को तो बदबू झेलनी पड़ रही है।
केजरीवाल साहब ने नगर निगम बनने से पहले चुनावी वायदा भी किया और बनने के बाद भी कहा कि हम एक साल में कचरे का पहाड़ हटा देंगे। एक साल खत्म होने के बाद जब हमने पूछा है उनसे तो वो अब बोलते हैं अगला दो साल और चाहिए। जैसे यमुना जी की सफाई के बारे में बार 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 बोलते रहते हैं। पर चलिए कचरे के पहाड़ को भी देखते हैं, ये जो करेंगे करेंगे, पर जो गली मोहल्ले में सड़क पर कूड़ा पड़ा है वो तो इनको ही साफ करना चाहिए ना। उसको साफ करने में इनको क्या तकलीफ है? इनके पार्षद काम नहीं करना चाहते, इनकी मेयर काम नहीं करना चाहती। अधिकारी को अगर आप अपने पास बुला के थपड़वाओगे तो अधिकारी आपकी सुनेगा कैसे?
जी।
और कोई अधिकारी ने अपना काम करना है, पॉलिटिकल विंग ने अपना काम करना है, सरकार जो चलती है वो चलेगी, लेकिन उसके लिए काम करने की इच्छा चाहिए, जो कि इन लोगों की काम करने की इच्छा नहीं है।
जी।
इनके पास क्या पॉलिसी है? दिल्ली की इंडस्ट्री को लेकर के पॉलिसी बताएंगे? क्या कोई दिल्ली की इंडस्ट्री को लेकर के पॉलिसी है? दिल्ली के ट्रेडर्स को लेकर के कोई पॉलिसी है
जी।
जो राज्य की सरकार की होनी चाहिए ना? दिल्ली के अंदर आज पांच हजार से ज्यादा दुकानें सील पड़ी हैं इनके कारण से।
जी।
What they have done for this?
जी। एक अंतिम प्रश्न आपसे मैं करता हूं, झुग्गियों को लेकर आपने वादा किया, आपने कहा कि मेरा पहला मकसद झुग्गियों के लिए काम करना है, उनको कब तक ठीक करवा रहे हैं, कब तक मकान दिला रहे हैं?
मैं बताता हूं आपको, जहां झुग्गी वहां मकान, ये प्रधानमंत्री जी की बहुत महत्वाकांक्षी योजना है। और दिल्ली के अंदर ही गोविंदपुरी में तीन हजार से ज़्यादा झुग्गियों को हटा करके तीन हजार लोगों को चाबी दे दी है, पोजेशन दे दिया है, जहां झुग्गी वहां मकान के अंतर्गत।
जी।
जो भी डीडीए की लैंड पर झुग्गी है वहां पर केंद्र सरकार की ये योजना लागू हो सकती है। उसमें 25% राज्य की सरकार को देना है। हमें पता है वो नहीं दे रही है, ना वो देना चाहती है, क्योंकि ये योजना प्रधानमंत्री जी की योजना है।
जी।
पर जैसा मैंने हमने कहा था, हमारे पूर्वी दिल्ली में कलंदर कॉलोनी करके एक कॉलोनी है, जहाँ पर चार हज़ार झुग्गी हैं।
ठीक,
हम वहाँ पर, जिसका नोटिफिकेशन हो चुका है, हम जल्दी वहाँ पर एक काम को शुरू करने वाले हैं।
बिल्कुल। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया मंत्री जी हमारे साथ जुड़ने के लिए। हर्ष जी के लिए आप जोरदार तालियां बजा सकते हैं, उन्होंने इस विशेष कार्यक्रम के लिए समय निकाला। धन्यवाद।